सिक्षा का अधिकार अधिनियाम 2009 यह कानून पूरे भारत में लागू किया गया लेकिन क्या इस कानून का पालन सही धंग से किया जा रहा है मैनपूर के सरस्वती सिसु मंदीर में पढ़ाई कर रहे हैं हरसीताग वाले यह वो बच्चे हैं जो की सिक्षा के अधिकार के तहट नीजी स्कूल में इनका दाखिला कराया गया परन्तु इन बच्चों के पालकों से मनमा ने फिस वसूल भी किया गया आप मन के बच्चा के पढ़ाई ला लेके का दिक्कत आत है आप मलना इक का कथे सरस्वती सिसु मंदीर में पढ़ाई पर करके अधर दे कि गडरबीरे खवाला माप हुई करके भर दे महीनी बनी मजदूरी करके फिज भी पटा दें, फिर उकर बाद बोलिस माप हो जही करके बोलिस भी पटा दे रहाओ, फिर पैसा भी आपस हो जहीं, माप हो जहीं, इसे करके बोलिस भी पटा दे रहाओ, फिर पैसा भी आपस हो जहीं, माप हो जहीं, इसे करके बोलिस भी पटा दे भी रासी लिया गया है इसकूल प्रशाशन को इस कानून का जरा भी डर नहीं है छोटे छोटे गरीब बच्चों के हक को मारा जा रहा है ये बेचारे बच्चे तो ये भी नहीं जानते कि उनके अधिकार क्या क्या है इसकूल प्रशाशन ने इन बच्चों के फीज तो डकार ही लिया साथ ही इनके लिए दिये जाने वाले पाठ्थ पुस्तक की रासी यूनिफार्म की रासी को भी डकार गये और कागजों में इन सारे चीजों को बाढ़ भी दिया गया है ये मामला सिर्फ एक गाउं एक इन बच्चों के पैरेंट्स से जो निसूल को पढ़ाई कर रहे हैं उनसे जो फीस लिया गया है उनके फीस को वापस दिलवाने के लिए और इसकूल पर कारेवाही हो इसके लिए गरिया बंजीला के कलेक्टर माननी श्री निरंजन दास जी को उनके आफिस के नंबर 07062414 इस नंबर पर कॉल कर दबाव बनाए इस कानून का उलंगान जितने इस कुलोनी किया गया है उस पर भी कारवाही किया जाए मैं हुरीना ग्राम मैनपूर जीला गरिया बंज शतिस गड़ इंडिया अनहाट के लिए आए नाऎ याट लिदी निर्ट बॉ़िवी को उ पाहँ आःर जब सोगे लिए कर दो को भी कर दो कि लिए किया एवैक